Hello kids, good morning, how are you all? I hope you are healthy and safe kids. Today's subject, crayon fun. चलो सबसे पहले हम prayer कर लेते हैं. Close your eyes and join the hands. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheswar. Guru Saksat Param Brahma, तस्वे स्री गुरु वे नमा, तस्वे स्री गुरु वे नमा, ओम सान्ती सान्ती सान्ती. चलो स्लोली स्लोली अपनी eyes open करो. Today's subject, crayon fun. तोपी कौन सा है या डोल्फीन? आपने देखिये रहें डोल्फीन, चलो मैं दिखाती हूं. देखो बच्चो, यहां मैंने डोल्फीन की image बोट पे डोगी है. डोल्फीन पानी में रहती है. इस आज हमें क्या करना है? डोल्फीन में हमें color करना है. देखो बच्चो, यहां मैं आपके डोल्फीन की image दिखा रही हूं. बच्चो, क्रेयन फोन की book निकालनी है. और page number, page number 21 निकलना है. इसमें सबसे पहले हम क्या करते है? और डोल्फीन, color the dolphin. यहां डोल्फीन का picture दिया हुआ है. इसमें हमें color करना है. डोल्फीन कहां रहती है? पानी में. इससे पहले picture में मैंने दिखाई दी ना, fish, different type की. आज हमें डोल्फीन में color करना है. डोल्फीन कौन से color की होती है? ज़्यादा तर वो blue color की होती है. तो इसमें हमें blue color अच्छे से कर देना है. अच्छे से blue color करना है. water में different different type की fish होती है. इसमें से डोल्फीन, shark fish, whale fish, अलग-अलग fish होती है. इस डोल्फीन फ्रेंट टाइप की होती है. आपने देखा होगा कई picture में बचे उसके साथ खेलते हैं. इसे डोल्फीन में अच्छे से blue color करना है. बाहर नहीं निकलना है बच्छों इसे पूरे fish में इससे ही blue color कर देना है. देखो, यहाँ water दिया हुआ है, इसके उपर tracing करनी है, यहाँ डोड-डोड दिया हुआ है न, इसके उपर tracing करते जाना है, इसे पानी बनाना है, water बनाना है. फीज पानी में रहती है, पानी के बीना मचली नहीं रह सकती, एसे ही अच्छे से आपको पूरी डोल्फीन में अच्छे से color करना है. I hope आप अच्छे से करोगे, thank you kids, bye bye.